बीजेपी भले ये कह रही हो कि देखिए ये जो लोग गए हैं ये दगे हुए कारतूस से इनमें कुछ बचा नहीं था, लेकिन जिस हिसाब से मंच सजा और जिस हिसाब से यहां पर आज बयानों की बमबाजी की गई, ये लग रहा है कि बीजेपी को बड़ा नुकसान पहुंचाने की चाहत है इस मंच के बाद चुनावों में।
देखिए, बिल्कुल वो इरादे भी Swami Prasad Maurya ने जाहिर कर दिए। पहले खुद इस्तीफा दिया था, फिर बाकी दो मंत्रियों को इस्तीफा दिलवाया, विधायकों से इस्तीफा दिलवाया, तो एक माहौल बनाने की कोशिश की गई। और Swami Prasad Maurya का वजूद न केवल कुशीनगर पडरौना जो कि पूर्वांचल का हिस्सा है वहां पर है, बल्कि रायबरेली और बदायूं में उनकी बेटी संघमित्रा मौर्य वो सांसद हैं, रायबरेली से वो खुद आते हैं, उनके बेटे चुनाव लड़ चुके हैं। तो पूरे उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर विधानसभाओं पर जो मौर्य कुनबा है, मौर्य समाज है, उनमें Swami Prasad Maurya की पकड़ मजबूत मानी जाती है।
जी
बीएसपी जब उन्होंने छोड़ी थी तो बड़ा नुकसान बीएसपी को किया था, और अब वही इरादा, वही आवाज लेकर वो कार्यकर्ताओं के बीच पहुंच रहे हैं कि उन्होंने जिसको छोड़ा है वो राजनीति से साफ हो गया है। तो वो आज मन से बयां भी किया Swami Prasad Maurya ने कि बीजेपी जो उनकी अनदेखी कर रही थी, जो उपेक्षा कर रही थी,
ठीक है, ठीक है, यानी अनदेखी करने वालों को एक प्लेटफॉर्म मिल गया। अभिषेक उपाध्याय भी हमारे साथ है। अभिषेक, आज एक मूवी का बड़ा हिस्सा था, अब इसे क्या माना जाए? ये ट्रेलर था, इंटरवल के बाद की कहानी बाद में आएगी, फर्स्ट हाफ था, क्या था जरा समझाइए।
देखिए Swami Prasad Maurya आपको दिख रहे हैं यहाँ से जाते हुए। बाबूजी कैसा शो था? बाबूजी क्या संदेश है आज के लिए? संदेश क्या है बाबूजी? संदेश आज के लिए बाबूजी संदेश। देखिए यहाँ से निकलने में दिक्कत आ रही है Swami Prasad Maurya को। ये तस्वीर आप इसको यूं देख लीजिए, चूंकि इतना धक्का मुक्की हो रही है, कैमरा इधर चेतन इधर लाइएगा। अब यहाँ से अभी निकले हैं Swami Prasad Maurya ये, और अभी भी आप देखिए यहाँ पर काफ़ी लोग हैं, अभी भी देखिए यहाँ से लोग निकल रहे हैं और एक एक करके नेता हैं, उनको भी निकलने में काफ़ी इस समय समस्या आ रही है। काफ़ी लोग यहाँ पर आ गए हैं और ये कहा गया कि 10 लाख की भीड़ होती, 10 लाख की भीड़ होती अगर ये रमाबाई अंबेडकर में हो ये प्रोग्राम होता। तो ये एक तरह से शक्ति प्रदर्शन आप कह सकते हैं। और मैं आपको तस्वीरें बड़ी दिलचस्प, इधर देखिए इस तरफ भी आपको पूरा Samajwadi party का दफ्तर जो है वो कार्यकर्ताओं से भरा हुआ दिख रहा है। इसमें गाइडलाइंस का मसला भी शामिल है। Akhilesh Yadav ने ये कहा है कि गाइडलाइंस का लोग पालन करें, लेकिन अभी यहाँ भीड़ यहाँ बहुत ज़्यादा हो गई है। और अहम बात यह है कि बात ये कही जा रही है कि ये जो आप भीड़ देख रहे हैं, यही भीड़ इस बात का संकेत है कि हवा Samajwadi party के फेवर में है।
जी ठीक है,
जी।
चलिए आपका एनालिसिस है। हालांकि Samajwadi party कह रही है कि इसके बाद और बहुत सारी ऐसे पिक्चरें सामने आती रहेंगी जैसे जैसे वक्त पड़ेगा। मनीष, अभिषेक, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम तस्वीरों को दिखाने के लिए, विश्लेषण करने के लिए।
कोरोना धर्म नहीं देखता, जात नहीं देखता, अमीर गरीब ऊंच नीच नहीं देखता कोरोना। कोरोना सिर्फ मौका देखता है, लेकिन आप उसे मौका मत दीजिए। बस इतना कीजिए, जब कभी दफ्तर से बाजार से घर लौटिए तो इतना ख्याल जरूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा। भूलिए मत, कोरोना अभी जिंदा है।